और कई आपराधिक गिरोह में रहकर अपराध की घटना को अंजाम देने के बाद अमन शाह खुद का गिरोह बनाया है। व्यापारी, कंपनी, ठेकेदार, कोयला कारोबारी, ट्रांसपोर्टर से रंगदारी का धंधा इन दिनों जेल से ही चला रहा है। अमन शाह के गुर्गों का मनोबल इतना बढ़ा हुआ है कि ATS की टीम पर हमला कर दो पुलिसकर्मी को गोली मार दी। इसकी ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी सत्यव्रत किरण।
मात्र 30 साल का गैंगस्टर अमन साहू अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। जब ATS के टीम ने अमन साहू गिरोह पर कार्रवाई करनी चाहिए तो अमन साहू के कुछ गुर्गों ने जानलेवा हमला किया, जिसमें ATS के डीएसपी नीरज कुमार और एसआई सोनू कुमार को गोली मार दी गई। फिलहाल दोनों पुलिसकर्मियों का इलाज जो है वो Ranchi के मेडिका अस्पताल में चल रहा है और पुलिस के तमाम वरीय पदाधिकारी लगातार अपने सहयोगियों के सेहत का हाल-चाल जानने के लिए अस्पताल पहुंच रहे हैं।
डॉक्टर के अनुसार तो एकदम मतलब है कि काफ़ी रिकवर किए हैं, तीनों लोग रिकवर किए हैं, है ना। जैसे कि अभी हम लोग मिले ना तो डीएसपी साहब भी हैं, उसके अलावे हमारे एक सब इंस्पेक्टर भी हैं और थाना थाना के जो स्टाफ थे वहाँ पर एक सिपाही भी थे, वो भी तीनों रिकवर कर रहे हैं। कि हमारी पूरी टीम है वहाँ पर, ATS की टीम है, सभी लोग देख रहे हैं इसको।
अगर जरूरत पड़ती है तो गंभीर रूप से जख्मी डीएसपी नीरज कुमार को बेहतर इलाज के लिए एयरलिफ्ट कर दूसरे बड़े शहर भी ले जाया जा सकता है।
नहीं, देखिए, हमारे Jharkhand से नक्सलवाद की समस्या अमूमन समाप्त हो चुकी है। अब एक नई समस्या आपकी ये गैंगस्टर की समस्या यहाँ उभर रहा है, तो ये भी समस्या का समाधान यहाँ पर हो जाएगा। हमारे ऑफिसर्स वे इस समस्या का समाधान अपने स्तर से। हम लोगों का कंटीजेंट प्लान बना हुआ है, वैसी जरूरत पड़ेगी तो हम लोग एयरलिफ्ट करके उनको अच्छी मेडिकल सर्विसेज देंगे।
वहीं से पूरे घटना के बाद पुलिस महकमा काफी गुस्से में है और तैयारी की जा रही है कि अमन साव गिरोह को मुंह तोड़ जवाब दिया जाए। अपने सहयोगी गुड्डू के साथ मैं सत्यव्रत किरण, news 11 Ranchi.
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें BELL ICON. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।